नमस्कार, आज तक AI के राशिफल स्पेशल कारिक्रम में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको आज यानी गुरुवार की राशियों का हाल बताएंगे। आपको कहां फाइदा हो सकता है और कहां संभल कर चलने की जरूरत है, सारा हाल इस राशिफल में बताएंगे। शुरू करते हैं आज का कारिक्रम। राशिफल में सबसे पहले बात मेश राशी की। मेश राशी वालों को विभिनक शेत्रों में सफलता मिलने की संभावना है। आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। मेश राशी वालों के चारों और अनुकूलता बनी रहेगी। आपके साक सम्मान में वृद्धी होगी। आपका करीबियों से जुडाव बना रहेगा। इस राशी वालों का मनोबल बढ़ेगा और सकारात्मक्ता बनी रहेगी। आज दोस्तों से आपकी मुलाकात हो सकती है। तीन और नौ अंग आपके लिए शुब होंगे। सिंदूरी रंग आपके लिए लखी रहेगा। अब बारी है व्रिश राशी की। व्रिश राशी वाले संबाद में धैर्य बनाए रखें। आपके लिए दूर देश के मामलों में सक्रियता आ सकती है। आपका निवेश और खर्च बढ़ा हुआ रह सकता है। व्रिश राशी वाले अपनों की खुशी के लिए प्रयास बढ़ाएंगे। बजट पर आप नियंतरन बढ़ाएंगे। इस राशी वाले रिष्टों में मिठास बनाए रखेंगे। आप अपनों के लिए क्षमता से अधिक खर्च करेंगे। आपके लिए सला है कि आप किसी भी तरह के प्रलोभन में ना आए चार और छे नंबर आपके लिए शुब हो सकते हैं पाइनेपल कलर आपके लिए लखी रहेगा अब बढ़ते हैं मिथुन राशी की तरफ मिथुन राशी वालों के आर्थिक प्रयासों में तेजी आएगी आपका कामकाज और प्रबंधन अच्छा रहेगा आप सभी का सहयोग करेंगे इस राशी वालों के विभिन्न मामले पक्ष में बने रहेंगे आपका निजी जीवन खुशाल रहेगा आपको व्यापार में अच्छे अवसर मिलेंगे मिथुन राशी वालों का व्यवहार तरफ्पूर्ण रहेगा आप मित्रों को प्राथमिक्ता देंगे पांच और साथ अंग आपके लिए लखी रहेंगे केले जैसा रंग आपके लिए शुब होगा राशिफल में अब हम कर्क राशी की बात करेंगे अनेक कामों में तेजी दिखाएंगे आपके घर में हर्ष और आनद रहेगा इस राशी के लोग अच्छा प्रदर्शन बनाए रखेंगे शास्किय प्रयास पक्ष में बनेंगे कर्क राशी वाले लोगों के दीरगकालिक योजनाओं को बल मिलेगा सफलता उम्मीद से अच्छी रहेगी दो, तीन और नौ आपके लखी नमबर है गोल्डन कलर आपके लिए लखी होगा कर्क के बाद सिंग राशी की ओर बढ़ते हैं करीबी प्रसन और मददगार होंगे इस राशी के लोग सभी को जोडने में सफल होंगे आप आस्था और विश्वास रखेंगे सभी क्षेत्रों में अच्छा प्रदर्शन करेंगे धार्मिक और आध्यात्मिक्ता के विशय में रुची बनी रहेगी आप अपने लक्ष पर फोकस बढ़ाएं सिंग राशी वालों के लिए एक तीन और नौ शुब अंख है आज आपके लिए सन्राइज कलर लखी होगा सिंग के बाद कन्या राशी का नंबर आता है समय की एहमियत को देखकर सावधानी से आगे बढ़ेंगे आप रिष्टेदारों से सीक और सलाह लेंगे इस राशी के लोग नजदिकियों का साथ और सहयोग पाएंगे आप अनेक कारियों में धैर्य दिखाएंगे जोखिम उठाने की सोच से बचेंगे तीन और पाँच आपके लिए लखी नंबर है कन्या राशी वालों के लिए आवला समान रंग शुभ होगा कारिक्रम में अब तुला राशी के बारे में बताएंगे तुला राशी वाले कामकाजी परिस्थितियों पर नियंत्रण बढ़ाएंगे आप सभी का साथ और सहयोग पाएंगे आप में टीम भावना बढ़ेगी इस राशी वालों की दीरगकालिक योजनाओं में गती आएगी आपके लिए उद्योग व्यापार में अवसर बने रहेंगे आपके सामर्थे में बढ़ोतरी होगी तुला राशी वाले अपनी सारी जिम्मेदारियों को मखूबी निभाएंगे दो और आठ नंबर आपके लिए शुब हो सकते हैं पीतामरी रंग आपके लिए लखी रहेगा अब बात करेंगे व्रिष्चिक राशी की व्रिष्चिक राशी वाले महनत से राह बनाएंगे आप अनुशासित और विनम्र बने रहेंगे करियर कारोबार में बहतर प्रदर्शन करेंगे आपको सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा आपके लिए सलाह है कि आप उधार का लेंदे ना करें नियम अनुशासन से चलें इस राशी वाले रिष्टों का ध्यान रखेंगे आपका मनोबल पूचा रहेगा एक और नौ अंक आपके लिए लखी रहेंगे हल्दी जैसा रंग आपके लिए शुब होगा अब धनु राशी वालों का राशिफल जानेंगे धनु राशी वाले सीखने की आदत बनाए रखेंगे आपका कामकाजी प्रदर्शन बहतर रहेगा आप अवसरों का लाब उठाएंगे आधुनिक विशों में आपकी रुची रहेगी इस राशी वाले कार्य व्यापार में सजक्ता बढ़ाएंगे आप आज घूमने जा सकते हैं धनु राशी वालों का रुटीन सवरेगा धनु राशी वाले प्रबंधन में रुची लेंगे दो और पाँच नंबर आपके लिए शुब होंगे संत्रे जैसा रंग आपके लिए लखी रहेगा अब बढ़ते हैं मकर राशी की ओर अपनों को समय देने का भाव रहेगा कार्य और व्यापार में भैतर प्रदर्शन होगा इस राशी के लोगों को आकरशक प्रस्ताव प्राप्थ होंगे आप पारिवारिक कामों में उच्सा दिखाएंगे मकर राशी वाले घर परिवार से करीबी बढ़ाएंगे छे, आठ और नौ आपके लिए लखी नंबर है गेहुआ रंग आपके लिए शुब होगा मकर के बाद कुम्भ राशी का राशिफल बताते हैं शुब सूचनाओं का आदान प्रदान बना रहेगा आप सामाजिक विश्यों पर फोकस रखेंगे कुम्भ राशी वाले लोग अनुभवों का फाइदा उठाएंगे आप जरूरी कामों में तेजी लाएंगे इस राशी के लोग कामकाज पर फोकस रखेंगे आज आपके लिए तीन और आठ शुब अंक है कुम्भ राशी वालों के लिए पीतामबरी रंग शुब होगा कारेकरम के अंत में अब हम मीन राशी की बात करेंगे आप कामकाज में अच्छा प्रदर्शन करेंगे आपके घर परिवार में आनंद रहेगा इस राशी के लोग रिष्टेदारों का भरोसा जीतेंगे आप अतिथियों का सत्कार बनाए रखेंगे रक्त संबंधों में नजदी की बढ़ेगी मीन राशी वाले लोगों के मान सम्मान में उन्नती होगी आज आपके लिए 3, 6 और 9 शुब अंक होंगे के सरिया कलर आपके लिए लखी होगा राशीफल के कारेक्रम में आज इतना ही हम फिर आपके सामने सभी राशियों का हाल लेकर आएंगे और विस्तार से बात करेंगे आप आज तक AI के साथ बने रहे आपका दिन शुब हो